आज मैं आपको कर्शिव राइटिंग सिखाने वाली हूँ तो चलिए हम शुरू करते हैं हम ए से शुरू करेंगे ए हम साथ साथ छोटे अक्षर भी लिखेंगे बी बी में मिस्टेक बी बी सी सी को उपर वाली लाइन तक रेड वाली लाइन को टच करके सीधा इस सी पर ब्ल्यू लाइन तक टच करना है बिलकुल लाइनों में अब हम छोटा सी बनाएंगे स्मॉल सी इन्हें हम ब्ल्यू इन दोनों ब्ल्यू लाइनों के बीच में बनाएंगे सी अब हम डी बनाएंगे डी को एक दंडा लेजिएगा और इसको थोड़ा सा मोड कर डी को रेड लाइन तक लेके जाएगा और थोड़ा सा बाहर इसका यहां से दंडा निकाले और अब हम छोटा डी बनाएंगे अब हम ए बनाएंगे ए को पहले छोटा ए स्मॉल ही बनाते हैं तो हम उसको छोटे से लेके जाते हैं पर अब हम इससे यहां तक तो लेके गए फिर से गुमाया और यहां पर ब्ल्यू लाइन से टच करके उपर तक ले गया फिर छोटा है स्मॉली अब हम एफ बनाएंगे करसर राइटिंग का एफ एफ को बिद एफ एफ को हम ऐसे लेके जाएंगे एफ को पहले तो यहां से ऐसे लेके फिर इसका छूटा सा इधर उपर डंडा लेके जाके बिल्कुल सीधे और फिर यहां से गुमा देजी और चाहे तो आप सीधा भी बना सकते हैं लेकिन मैंने करसर राइटिंग का डिजाइनर बना आया है तो अब हम एफ छूटा एफ जी जी गल्कुल से लेका जी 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 एफ से लेके पात्राइब, हम और भी बना सकते हैं और वो और स्टैनी झाल हुआ कि उलव nजय है यह था हमारा L और इसके बाद आता है M, तो हम M लिखेंगे यह हमने बीग M बनाया और स्मोल M और अब हम N बनाएंगे यह था हमारा M और अब हम N बनाएंगे यह था हमारा बीग M और अब हम स्मोल बनाएंगे अब हम O बनाएंगे स्मोल O बिग O की तरह ही है बस उसका साइज शूटा करना है P यह है हमारा बीग P और अब हम स्मोल P बनाएंगे यह था हमारा P अब हम क्यों हो R R बिल्कुल P की तरह ही है बस आपको R थोड़ा सा लाइन खेचने R S यह था हमारा S अब हम बनाएंगे T T बिल्कुल F की तरह ही है जैसे हमने F बनाया था इसमें बस लाइन लाइन लगानी थे अब हम T में लाइन नहीं लगाएंगे T अब हम U बनाएंगे U एक गम सिंपल है यह देखे V और यह V डबलू डबलू बिल्कुल सिंपल है जैसे हमने बिग डबलू बनाया है वैसे ही स्मॉल डबलू और X X हम S करके S X और अब हम स्मॉल एक्स बनाएंगे Y जैसे हम स्मॉल एक्स बनाएंगे जैसे हम इस टाइप का भी जैड बना सकते हैं ठैक्स पूर वाचिंग माई वीडियो बाबाई क्वेंगे जैसे हम जैसे हम स्मॉल और खुर फुर्फंवीत